नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज है 12 सितंबर 2022। आज हम लोग देखेंगे कि हमारे द हिंदू के विश्लेषण में कौन-कौन से आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला आर्टिकल पृष्ठ संख्या एक पर आपको मिलेगा, जहां पर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, इस आर्टिकल में जो खबर है वो हमारे प्रारंभिक परीक्षा की मैपिंग की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके अलावा अब चूंकि रूस और यूक्रेन में इतने महीनों से जो वॉर चल रहा है, तो मैं हमेशा अपने लेक्चर में बताता हूं आपको, जितनी इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं हो सके तो उनका एक जगह पर कहीं पर नोट्स बना लीजिए। जितने power plants, nuclear power plants की बात होती है या जो इंपॉर्टेंट लोकेशंस है वो सब एक जगह पर लिख लीजिए, जहां पर भी रूस टारगेट करता है या यूक्रेन टारगेट करता है। ठीक है, देखिए अब इस न्यूज में यूक्रेन की तरफ से एक सकारात्मक न्यूज ये आई है कि यूक्रेन ने वापस से अपने एक रीजन को रशिया से मुक्त करा लिया है, और वो रीजन क्या है? वो है खारकीव रीजन। आप मैप में समझिए, वहां से आपको ज्यादा अच्छे से ये समझ में आएगा। देखिए, ये यूक्रेन का मैप आपको दिख रहा है। इस यूक्रेन के मैप में ये वाला जो रीजन है वो देखिए खारकीव रीजन है। तो यहां पर 3000 किलोमीटर स्क्वायर का जो एरिया है वहां पर यूक्रेन वापस से अपना आधिपत्य जमा चुका है। जैसा जब ये वॉर स्टार्ट हुआ था तो आपको पता है ये रशिया है, तो जाहिर सी बात है ये वाला जो बॉर्डर आप देख रहे हो ये यूक्रेन के साथ साझा होता है। तो इस उत्तर वाले एरिया में रशिया ने सबसे पहले कब्जा करा था और यहां पर अपना आधिपत्य जमा लिया था। परंतु आज की डेट में जो न्यूज आई है उसमें यूक्रेन ने वापस से इसका बहुत मैक्सिमम एरिया ऐसा है जिसको वापस से अपना कब्जा कर लिया है। अब दूसरी बात यह आती है कि जो खारकीव एरिया है ये यूक्रेन और रशिया दोनों के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, यहां पे ये प्रश्न बन सकता है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा इसकी ज्योग्राफी मैं आप, आपको बताता हूं। तो खारकीव एरिया के लिए अगर इसकी भौगोलिक दशाओं की बात करें तो यहां पर तीन नदियां बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो ऊडा नदी या ऊला नदी भी बोलते हैं, दूसरा यहां पर एक नदी है लोपान, और तीसरा इसी के नाम से आती है खारकीव। इन तीनों नदियों का संगम होता है कहां पर? खारकीव में। तो ये तो उसकी भौगोलिक परिदृश्य आती है। आर्थिक इसका बहुत ज्यादा महत्व है यूक्रेन की दृष्टि से। यूक्रेन के अगर सबसे बड़े रेलवे जंक्शंस की बात करूं, ठीक है, यहां पे इंटरनेशनल एक बहुत बड़ा एयरपोर्ट, हाईवे सिस्टम की बात करें तो यानी कि रेलवे, एयरपोर्ट, हाईवे तीनों ही सिस्टम बहुत अच्छे हैं खारकीव के अंदर। मैं एक खारकीव की तस्वीर आपको दिखाता हूं तो देखिए पूरा तरीके से एक अत्याधुनिक शहर आपको बसा हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये खारकीव है, ठीक है। यही कहीं ना कहीं अब देखिए सीमा भी साझा करता है। अब इतनी पास है ये कि अगर बात करी जाए 50 मील में, अगर रशिया के बॉर्डर की बात करें तो बेलगोराड ये गांव है एक रशिया का, याद रखिएगा। तो बेलगोराड जो गांव है उसकी पोजीशन जो है यहां पर है, वो खारकीव के साथ सीमा साझा करती है। दूसरा, अगर इसकी जो आर्थिक स्थितियों की जो मैं बात बता रहा हूं आपको कि आर्थिक दृष्टि से क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज आपको जाननी होगी, सेकंड लार्जेस्ट सिटी है कीव के बाद, ठीक है।
यूक्रेन का, तो इस वजह से यूक्रेन के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरा, अगर बात करी जाए, एक न्यूक्लियर पावर प्लांट आपको देखने को मिलेगा यहां पर ज़ैपोरिजिया के नाम से। अभी मैं उसका भी मैप आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये ज़ैपोरिजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट है, यहां पर है खार्किव। तो एक ये भी प्लस पॉइंट बन जाता है कि खार्किव पे जिसका भी आधिपत्य हो जाएगा तो वहां से ज़ैपोरिजिया का रास्ता खुल जाता है, ठीक है। दूसरा, यहां पर आर्थिक महत्व की बात करें तो कृषि के उपकरण जो होते हैं वो यहां पर बहुतायत मात्रा में बनाए जाते हैं। खनन के जो उपकरण जिनसे माइनिंग करी जाती है वो भी उपकरण यहाँ पर बहुत मात्रा में बनाए जाते हैं। पूरी एक इनका एक उद्योग है। और सबसे बड़ा जो डीजल के लोकोमोटिव्स होते हैं, जो ट्रेन के इंजन्स होते हैं, वो उनका बहुत बड़े कारखाने हैं यहाँ पर। तो आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो उसकी दृष्टि से भी जो खार्किव है वो यूक्रेन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। चूंकि ये रशिया के साथ बॉर्डर शेयर करता है और अब यूएसएसआर का किसी समय पे पार्ट था यूक्रेन, तो यहां पर भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रशिया की संस्कृति को फॉलो करते हैं। तो सांस्कृतिक रूप से आपको समानता यहां पर देखने को मिल जाएगी, सेम कल्चर वाले लोग मिल जाएंगे। बहुत सारे इनके यहां पर खार्किव में रहने वाले जो लोग हैं उनके बहुत सारे परिवार जो हैं वो रूस में रहते हैं। जो मैंने बेलोग्राड आपको गांव बताया था उसमें बहुत सारे इनके रिलेटिव्स रहते हैं। तो एक आपस में पारिवारिक संबंध भी यहां पर देखने को मिलता है। तो इस एक इंपॉर्टेंट लोकेशन पे यूक्रेन ने वापस से अपना कंट्रोल जो है वो ले लिया है, जो यूक्रेन की दृष्टि से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं ज़ैपोरेजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में, क्योंकि ये भी हाल ही में चर्चा में रहा था, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, रशिया ने हालांकि यहां पर बहुत समय पहले से कंट्रोल कर लिया था, परंतु यहां पर जो गोलाबारी करी जा रही थी, जिस तरीके से बम गिराए जा रहे थे, तो उससे एक पूरे यूरोपियन देशों में चिंता हो गई थी कि एक भी अगर धोखे से भी बम इस पावर प्लांट में गिरता है तो बहुत ज्यादा भयावह उसके परिणाम हो सकते हैं। देखिए, दूसरा पावर प्लांट भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो चर्नोबिल के नाम से जाना जाता है। हालांकि चर्नोबिल का जो घटनाक्रम है, जो इसका क्राइसिस हुआ था, वो विश्व में अभी तक सबसे बड़ा एक न्यूक्लियर पावर प्लांट क्राइसिस कहा जाता है। इसके बारे में जरूर पढ़िएगा, कभी अगर कोई टॉपिक इसके बारे में आया तो मैं जरूर इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। तो ये दो लोकेशन याद रखिएगा, चर्नोबिल भी यूक्रेन में है और ज़ैपोरिजिया भी यूक्रेन में है। यहां पर खार्किव था, ठीक है। जो मैंने तीन रिवर्स बताई आपको, Uda river, Lopan river, Kharkiv river, वो भी यूक्रेन में ही आपको मिलेंगी। यूक्रेन की बात करें तो थोड़ा सा उत्तर पूर्व की दिशा में आपको खार्किव देखने को मिलेगा, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। यहीं पर आपको सी ऑफ अजोव मिलेगा, ब्लैक सी मिलेगा। इसका मतलब ये हो गया कि ब्लैक सी जो है वो यूक्रेन के साथ सीमा साझा करता है। ये क्रीमिया देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये सब इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं, इनको याद रखिएगा। अगली न्यूज हमको प्रश्न संख्या छह पे देखने को मिलेगी, जिसका संबंध सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र पे है, जहां पर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, बहुत बार अब मैंने आपको पहले भी बोला था कि ये आर्टिकल्स अब आते रहेंगे, ठीक है, इंडिया बांग्लादेश के ऊपर। तो जितनी बार इसमें आर्टिकल्स रिपीट होगा उतना इस प्रश्न के पूछे जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
अब यहाँ पर एक बायलैटरल कोऑपरेशन की बात हो रही है, द्विपक्षीय सहयोग की बात करी जा रही है। देखिए सात समझौते हुए विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों में, वो मैंने आपको बताए थे पिछले वीडियोज में, ठीक है। जिस तरीके से बांग्लादेश ने जो भारत के डिफेंस इक्विपमेंट है उनको खरीदने के लिए इच्छा जताई थी, तो यहां पर यह भी आप शामिल कर सकते हो। इसमें से जैसे प्रोटेक्टिव जो व्हीकल्स होते हैं टाटा ग्रुप के, ठीक है, जो पोर्टेबल स्टील के ब्रिज होते हैं जो तुरंत नदियों के ऊपर बना दिए जाते हैं, फाइव ब्रिगेड लेयर टैंक्स की बात हुई थी, ये भी खरीदने में इंटरेस्टेड है। बांग्लादेश की जो आर्मी है वो महिंद्रा एक्सयूवी 500 की जो ऑफ रोड व्हीकल आती है उसको भी खरीदने में इंटरेस्टेड है। तो मतलब बहुत सारे यहाँ पर आपको फैक्ट मिल जाएंगे, ठीक है। दूसरा यहाँ पर जो तीस्ता रिवर को लेकर जो बात हुई या कुशियारा रिवर से संबंधित जो बात हुई वो भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं। हालांकि तीस्ता पे अभी तक कोई रिजल्ट निकला नहीं है। अब बात करते हैं कि इस आर्टिकल में ऐसा इंपॉर्टेंट आया क्या है जो इसको कवर करने की आवश्यकता पड़ रही है। देखिए इसमें इंपॉर्टेंट ये आया है, इसमें थोड़ा सा जो बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना है उनका एक नजरिया यहां पर रखा गया है। यहां पर राइटर ये बताते हैं कि शेख हसीना जब से बांग्लादेश की प्रधानमंत्री रही हैं तब से भारत के साथ जो उनके संबंध है, एक भारत के साथ जो उनका लगाव है, भारत के प्रति जो झुकाव है, वो साफ तौर पे देखने को मिलता है। 2009 के बाद से जब से शेख हसीना की सरकार वहां पर आई है तब से उनका भारत के प्रति जो झुकाव है बहुत अधिक देखने को मिला है। अब यहां पर राइटर बताते हैं कि इसके पीछे का कारण क्या रहा। तो देखिए शेख हसीना के जो फादर रहे मुजीबुर रहमान, ठीक है, तो ये बांग्लादेश के एक तरह से राष्ट्रपिता भी कहे जाते हैं। जब इनको बांग्लादेश में मार दिया गया था, इनका असैसिनेशन हो गया था, इनके पूरे फैमिली को मार दिया गया था, उस समय शेख हसीना जो थी वो विदेश में थी। बाद में जब ये वापस आई हैं तो इंडिया में इनको शरण दी गई थी, है ना, बहुत समय तक इनको रखा गया था, इनको हर वो सुख सुविधाएं सपोर्ट मिला था इंडिया की तरफ से। इस वजह से एक ये कारण कहा जाता है कि शेख हसीना भारत के साथ संबंधों को लेकर काफी ज्यादा सीरियस रहती हैं। अब वहां पर देखिए भारत का भी उतना ही योगदान रहा है, जैसे 1971 पाकिस्तान के शासन से बांग्लादेश को आजाद करने की बात है तो वहां पर भारत की जो सेना थी उसने बहुत ज्यादा हेल्प करी यहां पर बांग्लादेशियों की। दूसरा, जहां पर जैसे यहां पर एक वर्ड यूज हुआ है लैंड इनक्लेव। लैंड इनक्लेव का मतलब होता है जो सीमा होती है, जैसे यहाँ पर इंडिया है, यहाँ पर बांग्लादेश है, तो सीमा पर जो गांव होते हैं, जो जिनके घर होते हैं, तो उनको काफी ज्यादा समस्या होती है कि वो अगर एक बार ये तय हो जाए कि वो इंडिया में आते हैं कि बांग्लादेश में आते हैं, तो इन सारे समझौतों में इंडिया और बांग्लादेश ने बढ़ चढ़कर एक दूसरे का साथ दिया है और ऐसे समझौतों को बहुत जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करी है। एक यहाँ पर मैरीटाइम एग्रीमेंट की बात करते हैं राइटर, जो 2014 में जिसका निर्णय आया था, ठीक है, समुद्री एक समझौता हुआ था, मैं आपको दिखा देता हूं थोड़ा सा उसके बारे में। तो इसकी बात करी जा रही है, तो यहां पर ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट में जो निर्णय आया था ना, वो बांग्लादेश के पक्ष में आया था। तो यहां पर बांग्लादेश की तरफ से यह तारीफ करी जाती है कि भारत ने इस चीज का कोई भी विरोध नहीं किया।
और जो भी अंतर्राष्ट्रीय निर्णय था भारत ने उसको माना। और इस अंतर्राष्ट्रीय निर्णय में आप देखेंगे ध्यान से तो 25,602 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में 19,467 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया था वो बांग्लादेश के हक में दे दिया गया था। यानी कि अगर ओवरऑल देखा जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 80% का जो एरिया था विवादित, वो उसका निर्णय बांग्लादेश के पक्ष में आया था और भारत ने इसे साफ मन से स्वीकार करा था। ये एरिया बे ऑफ बंगाल की बात करी जा रही है। ये एरिया इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि पहली चीज तो बांग्लादेश वहां पर क्या कर सकता है, उसके ऊपर उसका आधिपत्य हो गया, तो वहां पर ऐसा माना जाता है कि तेल बहुतायत मात्रा में, तो अब तेल की खोज जो है वो बांग्लादेश वहां पर स्टार्ट कर सकता है। तो इस निर्णय के आने के बाद भी हमारे संबंधों में कोई खटास नहीं आई। तो ये वाला पॉइंट यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं। दूसरा राइटर यहाँ पर मेन जो मुद्दा है वो ये बताते हैं कि यहाँ पर चार मुद्दे अभी ऐसे हैं, ये लिखा हुआ है ढाका एक्सपेक्टेशन। तो यहां पर बताते हैं राइटर कि चार मुद्दे अभी ऐसे हैं जिनके ऊपर भली भांति चर्चा हो सकती है। देखो, पहला मुद्दा ये बताते हैं रोहिंग्या का। रोहिंग्या का मुद्दा इसलिए बताते हैं क्योंकि आपको पता है कि अगर बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश में 10 से 11 लाख रोहिंग्या शरणार्थी जो हैं उन्होंने शरण ले रखी है। बांग्लादेश का एक पूरा शहर जो है कॉक्स बाजार के नाम से, वो रोहिंग्या को बसाने के लिए ही बना दिया गया है, ठीक है। तो ये जो 10 से 11 लाख रोहिंग्या जो शरणार्थी हैं उन्होंने शरण जो ली है, अब इसमें क्या होता है, वहां के संसाधनों की बात करें, ठीक है, तो उनका भी उपभोग किया जाता है इनके द्वारा, प्लस वहां के जो लोकल लोग हैं उनसे भी जो क्लैशेज होते हैं वो तो अलग की बात है। इस तरीके से जो बांग्लादेश है ना, वो भारत से ये उम्मीद रखता है कि इस मामले में भारत जो है उसकी सहायता करे, कुछ शरणार्थियों को वो अपनी जगह शरण दे। अब यहाँ पर हालांकि भारत ने ऐसा कोई नियम तो नहीं बनाया है, परंतु भारत ने यहाँ पर इनको पैसे से मदद करने की बात यहाँ पर कही है। तो पहला मुद्दा तो ये है रोहिंग्या का, जिसपे भारत और बांग्लादेश आपस में बैठ के और ज्यादा चर्चा कर सकते हैं। दूसरा मुद्दा यहाँ पर राइटर बताते हैं तीस्ता नदी के विवाद का, ठीक है, जो बहुत समय से चला आ रहा है। अब बांग्लादेश चाहता है कि इस विवाद को जल्दी जल्दी खत्म करा जाए। बांग्लादेश का भी अपना एक हित है कि उसको भी जो पानी है उसकी मात्रा बढ़ाकर मिले। दूसरा, यहाँ पर जो पश्चिम बंगाल की सरकार है वो नहीं चाहती कि जितना पानी इनको मिला मिल रहा है अभी तीस्ता रिवर से उतना ही पानी मिले, चूंकि पश्चिम बंगाल की भी अपनी आवश्यकताएं हैं। अब आपको पता होना चाहिए कि बांग्लादेश में जो मानसून की बात करते हैं, जैसे अपने क्या दक्षिण पश्चिम मानसून आता है, तो दक्षिण पश्चिम मानसून की दो शाखाएं होती हैं, एक अरब सागर की, एक बंगाल की खाड़ी की। तो बंगाल की खाड़ी की शाखा ना बांग्लादेश में ना के बराबर वर्षा करती है, परंतु बांग्लादेश दुनिया में ऐसा इकलौता देश इतनी अच्छी लोकेशन पर है कि वहां पर गंगा, ब्रह्मपुत्र डेल्टा, इन सब डेल्टाओं की वजह से, इन सब बड़ी-बड़ी नदियों की वजह से पानी की इतनी कमी नहीं होती। परंतु ये सब नदियों का पानी है, वर्षा का पानी वहां नाममात्र का होता है। तो अब नदियों का पानी अगर होगा तो उसको एक जगह से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए बहुत सारी नहरों का निर्माण करना पड़ेगा। तो उन सबसे बचाव करने के लिए क्या है कि वर्षा होनी चाहिए, जो कि होती नहीं है। अब उनको पूरी तरीके से डिपेंड रहते हैं वो नदियों के पानी में। अब भारत और बांग्लादेश में बात करी जाए, चौवन नदियां आपस में शेयर करती हैं, तो एक बहुत बड़ी नदियों का जो संख्या है वो आपस में साझा होता है। तो यहां पर जल्दी से जल्दी तीस्ता नदी विवाद को सॉल्व करने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है यहां पर।
तीसरा यहाँ पर राइटर जो है वो मुद्दा बताते हैं, वो ये बताते हैं कि भाई चाइना जो है वो भी बांग्लादेश के साथ अपने संबंध प्रगाढ़ करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर जो वर्ड यूज हुआ है वो हुआ है ढाका बीजिंग वार्ता का। तो इसको काउंटर करने के लिए भारत को अधिक से अधिक बांग्लादेश के साथ अपनी पकड़ को मजबूत मजबूत करना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि श्रीलंका की तरह बांग्लादेश भी जो है वो कभी अपने धरती को भारत के अगेंस्ट किसी शिप में या किसी वॉरशिप में पनडुब्बी के लिए यूज करने को दे दे, ठीक है। तो ये तीसरा सबसे ज्वलनशील मुद्दा है। चौथा मुद्दा यहाँ पर राइटर जो है वो बताते हैं, वो क्या है कि यहाँ पर डिस्कस करा जाता है कि भाई बांग्लादेश के अंदर जो हिंदू हैं वो माइनॉरिटी में रहते हैं, तो हिंदुओं के ऊपर कई बार ऐसी न्यूज आती है कि वहां पर अटैक होते हैं। यहाँ पर हालांकि बांग्लादेश सरकार का यह भी कहना है कि हम इसके प्रति एक्शन भी लेते हैं और जो भी अपराधी होता है उसको सजा दी जाती है। तो यहाँ पर चौथा मुद्दा यह भी है कि हिंदू जो माइनॉरिटी बांग्लादेश के अंदर है तो उसको भी सुरक्षा वहां की राज्य सरकार द्वारा प्रदान करी जाए। तो ये चार ऐसे मुद्दे हैं जिनके ऊपर भारत बांग्लादेश और ज्यादा करीब आ सकते हैं, यहां पर राइटर ये कहते हैं। प्लस जो एग्रीमेंट हुए उनके बारे में हम लोग पहले के वीडियोस में भी चर्चा कर चुके हैं, ठीक है। ये वाला जो मुद्दा था इस चीज को याद रखिएगा कि इसमें ये नया आर्टिकल में एक मुद्दा आया था। अब यहां पर जो चार विशिष्ट मुद्दे थे मैंने आपको ये चीजें समझाई। दूसरा यहां पर बात होती है कि भारत और बांग्लादेश के बीच में ना जो सीपा का एग्रीमेंट है वो जितनी जल्दी से जल्दी हो जाएगा तो उतना बांग्लादेश के लिए बहुत ज्यादा हेल्प हो जाएगी। जैसा कि भारत ने बोला भी है कि भारत अब चूंकि भारत के अंदर देखिए आपका अपना स्टार्टअप का जो इकोसिस्टम है वो कितना डेवलप हो चुका है, हमारे कितने सारे स्टार्टअप जो हैं वो यूनिकॉर्न में आने लग गए हैं, यूनिकॉर्न की कैटेगरी में। मेरे को कमेंट करके बताइएगा कि किस स्टार्टअप को बोलते हैं कि वो यूनिकॉर्न कैटेगरी में आ जाता है, ठीक है। तो ये जो भारत में स्टार्टअप का पारितंत्र डेवलप हुआ है, जैसे हम लोगों ने एम की बात करें या अटल टिंकरिंग लैब की बात करें, अटल इनोवेशन मिशन की बात करें, तो इन सब में जो हमारी एक्सपर्टीज है, जो हमारी नॉलेज है, वो हम बांग्लादेश के साथ शेयर कर सकते हैं, जिससे कि बांग्लादेश के अंदर भी जो स्टार्टअप का कल्चर है वो डेवलप हो। दूसरा यहां पर जो सीपा की बात करी जा रही है तो इसको समझने की कोशिश करिए कि सीपा होता क्या है। अब देखिए सीपा की और दो एग्रीमेंट होते हैं, एक होता है सीपा, एक होता है सीसा, ठीक है, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप और यहां पर कोऑपरेशन होता है। तो ये जो एग्रीमेंट किसी भी दो देशों के बीच में होते हैं तो उन देशों के बीच में कुछ प्रोडक्ट की ऐसी लिस्ट निकाली जाती है जिन पर जो टैरिफ होता है उसको माफ करा जाता है, जो टैक्स लगाए जाते हैं उसको माफ करे जाते हैं। तो ऐसी एक लिस्ट निकाली जाती है। तो यहां पर अगर केवल सीसा की बात करेंगे तो इसमें जो लिस्ट होती है वो केवल गुड्स की होती है, यानी कि उत्पादों की होती है। सीपा की बात करते हैं तो यहां पर गुड्स यानी उत्पादों के साथ साथ सर्विसेज की भी बात होती है, यानी सेवाओं की। अब आपको पता है कि भारत जो है वो सेवाओं के नंबर में विश्व में अग्रणी देशों में गिना जाता है। तो भारत बांग्लादेश के साथ इस टाइप का समझौता जो है वो बांग्लादेश चाहता है कि ऐसा समझौता भारत करे जिससे कि उत्पाद और सेवाएं दोनों भारत की तरफ से या श्रीलंका बांग्लादेश की तरफ से एक दूसरे के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। तो इस समझौते को याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। दूसरा यहां पर अब इसको अगर इसकी चर्चा हुई है तो एफटीए यानी कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, जिसको मुक्त व्यापार समझौता बोलते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। एफटीए की जहां पर भी बात करेंगे तो उसमें भी टैरिफ रिलैक्स की बात करते हैं, ठीक है, सीमा शुल्क में राहत देने की बात कर देते हैं। इससे फायदा क्या होता है, दोनों देशों की जो मार्केट होती है, जो बाजार होता है, उसको डेवलप होने के चांसेस मिल जाते हैं। सबका दोनों देशों के बीच में अगर एफटीए दो देशों के बीच में है तो उनकी मार्केट तो डेवलप होगी, और दूसरा सबका वेलफेयर की बात करते हैं। दूसरा यहां पर एक निगेटिव पॉइंट एफटीए का ये होता है कि जो इसके अलावा के जो देश होते हैं उनको थोड़ा सा नुकसान होता है, क्योंकि उनकी जो वस्तुएं होती हैं वो क्या होंगी, उसमें भरपूर मात्रा में टैक्स लगेगा, टैरिफ लगेगा, तो वो महंगी बिकती हैं, तो लोग उनकी वस्तुओं को खरीदना नहीं पसंद करते हैं सस्ती वस्तुओं के कंपेरिजन में। तो इस चीज को भी याद रखिएगा। एक और यहां पर समझौता मैंने आपको बताने की कोशिश करी है, अधिमान्य या तरजीही व्यापार समझौता बोलते हैं, प्रिफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट इसको बोल देते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें ऐसा होता है कि इसमें भी यही है कि कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जिन पर ड्यूटी जो होगी, एक्साइज ड्यूटी, वो क्या करी जाएगी, कम करी जाएगी। मगर आप बोलेंगे कि अब एफटीए में और इसमें डिफरेंस क्या है, तो मैं बड़े ध्यान से बताता हूं, बड़े ध्यान से सुनिएगा। तो एक बार मैं आपको इन तीनों में फर्क समझा देता हूं क्या होता है। देखिए, मुक्त व्यापार समझौते का मतलब क्या होता है, इसमें क्या हो जाएगा, इसमें जो टैरिफ लगते हैं दो देशों में उसको क्या कर दिया जाएगा, रिलैक्स कर दिया जाएगा या कम कर दिया जाएगा, हटाया भी जा सकता है। टैरिफ का मतलब क्या होता है, मान लीजिए एक एक्स देश से कोई वस्तु वाई देश में आती है तो वाई देश इसमें क्या लगाएगा, टैक्स लगाता है, ठीक है। परंतु यदि दो देशों के बीच में, एक्स और वाई के बीच में एफटीए साइन हो चुका है मुक्त व्यापार, तो उस पर्टिकुलर वस्तु में मान लीजिए मोबाइल फोन है तो उस पर टैक्स नहीं लगेगा। परंतु ये देखिए यहां पर क्या है, इसमें और इसको इसको एक बार बता देता हूं, इसमें क्या होता है, इसमें भी कुछ प्रोडक्ट पर कुछ उत्पाद ऐसे होते हैं जिन पर क्या होता है, टैक्स फ्री कर दिया जाता है। अब आप कहोगे सर दोनों में डिफरेंस क्या होता है, तो अब मैं बताता हूं दोनों में डिफरेंस क्या है। देखो जो ये पीटीए होता है ना, पीटीए, इसको एक पॉजिटिव लिस्ट कहते हैं। इसमें एक पॉजिटिव लिस्ट यानी कि सकारात्मक लिस्ट निकाली जाती है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि ये एक लिस्ट में कई सारे प्रोडक्ट लिखे हुए हैं, mobile phone, TV, fridge, washing machine, जो दूसरे देशों से आती है, तो यहां पर लिस्ट है। इस लिस्ट में जो भी कुछ लिखा होगा उन सब पे जो ड्यूटी है उसको क्या कर दिया जाएगा, फ्री कर दिया जाएगा या कम कर दिया जाएगा, ठीक है। मान लो एक उदाहरण के तौर पे 50 वस्तुएं एक्स और वाई के बीच में साझा होती हैं, तो 50 में से जो ये अधिमान्य व्यापार समझौता है इसमें से 20 वस्तुओं की लिस्ट बना रखी है, तो इसका मतलब है कि 20 वस्तुओं पे ऐसी कोई भी ड्यूटी जो है वो नहीं लगाई जाएगी या कम कर दी जाएगी, बाकी 30 वस्तुओं पर ड्यूटी लगेगी, ठीक है। तो ये होता है आपका अधिमान्य व्यापार समझौता। जब मुक्त व्यापार समझौते की बात करते हैं तो ये एक निगेटिव लिस्ट होती है। निगेटिव लिस्ट का मतलब क्या है, अभी यही मान लो 20 नाम यहां पे लिखे हुए हैं, तो इन 20 नामों पर ये यहां पर ये जो ड्यूटी है वो लगाई जाएगी, ठीक है। यहां पर क्या था, इस ना, यहां पर जो लिस्ट में नाम है उन सबको सुरक्षा दे दी गई है, परंतु यहां जो नाम लिखे जाएंगे, mobile phone, laptop, cycle, bike, car, तो उन सब पे ड्यूटी लगेगी। इसके अलावा जितने भी बच जाएंगे उन सब पे ड्यूटी नहीं लगेगी, वो ड्यूटी फ्री होंगे। तो ये होता है एफटीए और ये होता है अधिमान्य व्यापार समझौता। वहीं पर सेपा होता है, मैंने आपको बताया कि ये गुड्स के साथ साथ किस पे लग जाता है, सर्विसेज पे भी लग जाता है, प्लस कुछ ऐसे प्रोडक्ट जिन पे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट होता है उन प्रोडक्ट्स के साझेदारी में भी लगता है। तो जब दो देशों के बीच में सेपा हो जाता है तो कई सारे सुविधाएं वहां पर और ज्यादा मिल जाती हैं, ठीक है। अब बांग्लादेश और इंडिया के बीच में सेपा होना है, इस वजह से ये चीज चर्चा में आई थी, इस वजह से मैंने आपको ये बाकी दो भी बता दिए। अगली न्यूज पे बढ़ते हैं। अगली न्यूज आपको प्रश्न संख्या 7 पर मिलेगी। इसको आप थर्ड पेपर से जोड़ सकते हैं, जहां पर हम लोग कृषि के बारे में बात करते हैं। देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज है मुख्य परीक्षा की दृष्टि से। यहां पर लिखा हुआ है क्राइसिस ऑफ एप्पल फार्मर्स। अब ये कहां की बात कर रहे हैं, ये हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में जो सेब की खेती करने वाले किसान होते हैं उनके ऊपर दिक्कत आ गई है। आपने देखा भी होगा न्यूज में कि यहां पर इस तरीके से जो किसान हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, धरना दे रहे हैं, ठीक है। हम लोग अब इस पूरे आर्टिकल में चर्चा करेंगे कि ऐसे कौन-कौन से कारण रहे, रीजन क्या रहे हैं इसके, और इसके दूर करने के क्या उपाय सरकार के द्वारा करे जा सकते हैं। अब यहां पे एंटर करने से पहले मैं चाहता हूं बेसिक से आपको चीजें पता हूं, तो पहले थोड़ा सा सेब के बारे में जान लेते हैं कि जो सेब की खेती करी जाती है, जो मिट्टी की आवश्यकता होती है वो कैसी होनी चाहिए, दोमट मिट्टी होनी चाहिए, ठीक है। जो तापमान होता है वो 21 से 24 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए, इससे ज्यादा का तापमान नहीं होना चाहिए। अगर वर्षा की बात करें तो 1000 से लेकर 1250 मिलीमीटर इतनी वर्षा जो होती है वो सेब की खेती के लिए आवश्यक होती है। वर्ल्ड में अगर बात करें तो सबसे नंबर 1 पर कौन कंट्री आता है उत्पादन में, चाइना नंबर 1 पर आता है, ठीक है। भारत के अंदर की बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर सबसे ज्यादा सेब का उत्पादन होता है, इसके बाद हिमाचल प्रदेश में और इसके बाद उत्तराखंड में। हिमाचल प्रदेश में भी अगर बात कर लेंगे ना, जहां पर जिसके संदर्भ में ये न्यूज निकली है, तो नंबर 1 पर इसमें शिमला आता है प्रोडक्शन में, दूसरे नंबर पर आएगा कुल्लू और तीसरे नंबर पर आता है किन्नौर। इतने बेसिक फैक्ट आपको सेब के बारे में पता होने चाहिए। अब देखिए हुआ क्या, अभी के लिए अगर तात्कालिक कारणों की बात करेंगे तो तात्कालिक कारण में से तीन मुख्य कारण ऐसे हैं जिनकी वजह से सेब के जो किसान हैं उनके ऊपर संकट आ गया है। सबसे पहला कारण जानते हैं क्या रहा। देखिए यहां पर यह बोला गया कि इनपुट कॉस्ट जो है, जो उत्पादन लागत है, ठीक है, उत्पादन लागत का मतलब क्या होता है, कोई भी वस्तु बनाई जाती है तो उसके पीछे उसमें जो कच्चा पदार्थ लगता है या जो भी श्रमिक सेवा लगती है, कोई भी एक वो घटक जो उस उत-, वस्तु के उत्पादन में सहायता करता है उसको उत्पादन लागत, लागत बोलते हैं। अब जैसे अगर कोई भी चीज खेती करी जा रही तो खेती के लिए हमको उर्वरक की आवश्यकता होगी, ठीक है, कीटनाशक की आवश्यकता होगी, अगर खरपतवार है वहां पर तो खरपतवार नाशी की आवश्यकता होगी, ट्रैक्टर की आवश्यकता होगी, वहां पर अगर किसान नहीं है तो मजदूरों की आवश्यकता होगी। तो इन सारी चीजों में जितना पैसा एक व्यक्ति का खर्च होता है उसी को उत्पादन लागत बोलते हैं।
यहां पर बोला जा रहा है सबसे पहला कारण कृषि के ऊपर जो संकट आ गया है सेब की कृषि, उसमें है कि उसकी बढ़ती लागत 300% की वृद्धि देखी गई है पिछले 10 सालों में। अब ये लागत कैसे बढ़ी है? उर्वरक बहुत महंगी हो गई, कीटनाशक महंगे हो गए, खरपतवार नाशी महंगी हो गई, ट्रैक्टर के रेट बहुत ज्यादा महंगे हो गए, ठीक है। तो ये सारी रेट्स के बढ़ने से और उसमें 300% कोई छोटी कमी नहीं होती है। तो जब उत्पादन लागत महंगी आ जाएगी तो 100 रुपए का जो सेब है वो 500 रुपए में क्यों नहीं बिकेगा भाई? किसान अपना नुकसान तो नहीं कराएगा। तो पहला कारण यह है, इसको बड़े अच्छे से समझ लीजिएगा। दूसरा कारण, कार्टन पर क्या करा गया है, जो सेवा कर है उसको बढ़ा दिया गया है। जब उसको बढ़ा दिया गया है तो 30 रुपए से 130 रुपए उस कार्टन की वैल्यू हो गई है। कार्टन का मतलब क्या होता है? देखिए, एक कार्टन आपने देखा होगा ऐसा होता है जिसमें कई सारे सेब उसमें पैक करे जाते हैं। तो इस ये जो पैकेजिंग की कीमत है इसमें इसी की वैल्यू अकेले 130 रुपए हो गई है। अब मान लो 100 रुपए का एक किलो सेब है और 130 रुपए इस कार्टन की है। अब इस कार्टन में मान लीजिए 10 किलो सेब आता है तो 10 किलो का हजार ये हो गया, 1130 रुपए का ये जो पूरा कार्टन है वो पड़ रहा है, ठीक है। जो पहले क्या होना चाहिए था, 12% जीएसटी के साथ साथ अगर 300% की वृद्धि नहीं होती तो बहुत सस्ता पड़ता, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। दूसरा कारण जो था वो ये था। इसके अलावा ये देखा गया कि जो सेब की उपज है ना, उसको क्या है, बाजार में लाने का खर्च भी बढ़ गया है, ठीक है। यानी कि जो परिवहन का खर्चा आता है किसान को वो भी यहां पर क्या है, बढ़ा हुआ देना पड़ेगा। अब देखिए, ऐसा यहां पर जो ये सब कार्यक्रम चल रहा है ना, ये सब कार्यक्रम इस वजह से है कि किसान को यहां पर ये छूट दे दी गई है कि तुम क्या करते हो, तुम जाते हो मंडी में, ठीक है। मंडी कैसी होती है, ओपन मार्केट होती है। ओपन मार्केट में अपना सामान जाके बेचते हो तो यहां पर कई सारे बिचौलिए होते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए पार्ले जी का एग्जांपल ले लें, सेब का जूस बनाती है मान लीजिए, ठीक है, तो इसको बहुत ज्यादा मात्रा में सेब चाहिए होंगे, तो ये क्या, ये बिचौलिए क्या काम करेंगे, अड़ाती जिनको बोल रहे हैं, ये पार्ले जी की बात वो किससे करा देंगे, वो उस किसान से करा देंगे। तो वो किसान क्या करेगा, मंडी में जाके इस पार्ले जी को अपना सेब बेचेगा, उसमें बीच में कुछ पैसा इनको भी चाहिए होगा। अब यहां पर सरकार ने बोला है, जैसा किसान बिल जो आया था उसमें यह बोला गया था कि भाई जो किसान है वो डायरेक्ट इतने बड़े-बड़े जो प्लेयर्स होते हैं, यहां पर बिग प्लेयर्स ये वर्ड यूज हुआ है तो मैं भी यही शब्द यूज करूंगा, जो बड़ी-बड़ी कंपनीज होती हैं, बड़े प्लेयर्स होते हैं, तो उनके पास डायरेक्ट जाके क्या कर सकते हैं, अपना सेब जो है वो बेच सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, जो अड़ाती है ना, इनकी भूमिका खत्म हो जाएगी। अब क्या होता है, जब ये किसान इस कंपनी के पास, पार्ले जी के पास जाता है, इनसे बोलता है कि मेरे पास ऐसे 100 कार्टन है, आप मेरे से सेब ले लीजिए। तो पार्ले जी यहां पर क्या करता है, आर्टिकल में राइटर बता रहे हैं, यहां पर इनसे यह बोलेगा भाई हम कार्टन में आपसे नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि देखिए एक कार्टन में मान लीजिए आता है 10 किलो 20 किलो, तो यहां पर हर टाइप का सेब यहां पर मौजूद होगा, तो उस कार्टन में पैक कर दिया जाता है। तो ये कंपनी कहती है हम खुले में सेब लेंगे किलो के भाव से, ठीक है, पूरे कार्टन के भाव से हम नहीं लेंगे। और आपको ये पता होना चाहिए जब ओपन मार्केट यानी मंडी की बात होती है तो वहां पर जो सेब बिकता है वो कार्टन के भाव से बिकता है, ठीक है। बट ये लोग कहते हैं हम खुले के भाव से लेंगे, और इससे सेब ये लोग छांटते हैं।
जो भी इनको थोड़ा बहुत खराब से सेब दिख जाता है उसको हटा देते हैं, फिर दूसरा सेब लेते हैं, फिर ऐसा चुन चुन के सेब लेते हैं। जैसे आप हम सेब खरीदने जाते हैं तो ठेले पर से उठा उठा के खरीदते हैं ना, वैसे इतनी बड़ी कंपनीज किसान से ऐसे सेब ले रही हैं। तो इसमें नुकसान क्या होता है? पहली चीज तो नुकसान ये होती है, बहुत कम 20 से 30% ऐसा बोला जाता है कि बहुत उच्च कोटि का जो सेब है वो मिलता है। अब कुछ ना कुछ तो डिफेक्ट होगा ही, तो वो सारा जो डिफेक्टिव पीस होता है वो सब निकाल दिया जाता है। यहां पर सबसे बड़ा प्रश्न सरकार से पूछा जा रहा है कि अब बताइए सेब को जो किसान ने उगाया उसका इतना पोर्शन आपने निकाल के 60 से 70% अलग रख दिया, तो उसका होगा क्या? अब वो किसान कहां जाके बेचेगा? ठीक है, ये तो अभी के तात्कालिक कारण है, परंतु ये जो संकट है ना ये तुरंत नहीं आया था। थोड़ा सा अगर आपने 3-4 महीने पहले की न्यूज पढ़ी होगी तो हिमाचल प्रदेश में जिस तरीके का मौसम में परिवर्तन हो रहा है, तो ये जो मौसम है, जलवायु है हिमाचल प्रदेश की, उसने भी एक संकट यहां पर क्रिएट करा है। उसके बारे में भी चर्चा करते हैं। जैसा कि आपने ये आर्टिकल में देख पा रहे हो, यहां लिखा हुआ है राइड द स्टॉर्म, यानी कि अब हुआ क्या, देखिए यहां पर क्या हुआ, जो गर्मी का सीजन अपने के यहाँ आया था तो आपको भी पता है जिस तरीके से ग्रीष्म लहर आई थी, ठीक है, तो ये ग्रीष्म लहर पूरे उत्तर भारत में देखने को मिल रही थी, उसका परिणाम थोड़ा बहुत प्रभाव कहां पर पड़ा, हिमाचल प्रदेश में भी। अब हुआ क्या, वहां पर इतनी ज्यादा ग्रीष्म लहर आई और इतनी देर तक ये गर्मी पड़ती रही कि वहां की जो मट्टी थी ना, उसकी जो नमी थी वो समाप्त हो गई, तो उससे भी जो सेब का उत्पादन था उस पर प्रभाव पड़ा। गर्मी बहुत दिनों तक रही जिससे कि वर्षा नहीं हो पाई, जो कि सेब की उत्पादन के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक थी। ये तो बात हो गई गर्मी की। अब गर्मी को, गर्मी बीतते ही जब मानसून आया तो मानसून में इतनी ज्यादा बारिश हो गई वहां पर। पहले तो बारिश हो नहीं रही थी, जब बारिश हुई तो इतनी ज्यादा बारिश हो गई, टोंस नदी घाटी में या यमुना नदी घाटी में जिस तरीके से उफान आया पानी में, तो यहां पर भी भूस्खलन देखने को मिला, बाढ़ जैसी स्थितियां देखने को मिली, तो उससे भी यहां पर उत्पादन प्रभावित हुआ। अब देखिए जितना उत्पादन हुआ था ना उसको कहां है, अब मान लीजिए किन्नौर में सेब उत्पादन हुआ, अब उसको मार्केट में लाके बेचना है मंडी तक, तो यहां पर भूस्खलन और बाढ़ की वजह से यहां पर जो रास्ते थे वो बंद कर दिए गए, ठीक है, और जाहिर सी बात है कोई रिस्क नहीं लेना चाहेगा। तो जब रास्ते बंद कर दिए गए तो ये जो यहां पर प्रोडक्शन हो रहा है सेब का, ये मंडी तक पहुंच नहीं पाया सही समय पर, तो उससे सेब की गुणवत्ता भी प्रभावित हुई, दूसरा सेब खराब भी हुआ और समय पर किसान को अपना जो पैसा था वो मिल नहीं पाया। तो कहीं ना कहीं जो ये मौसम है ना, जो बारिश हुई और जो ग्रीष्म लहर आई, उसने भी यहां पर किसान थे उनके ऊपर संकट उत्पन्न किया। अब ये आपको पता होना चाहिए कि जैसे सेब की जब फसल उग जाती है ना तो उसकी कटाई में भी कठिनाई हुई यहाँ पर, क्योंकि बाढ़ आ गई, भूस्खलन हो रहा था। अब मान लीजिए ऐसा एक उदाहरण के तौर पे समझिए कि 3 टन जो सेब होता है, ठीक है, उसकी कटाई करने के लिए 48 से 72 घंटे यानी कि 2 से 3 दिन लगता है, तो केवल कटाई कटाई करने में। तो बाढ़ जैसी स्थिति में या भूस्खलन जैसी स्थिति में वहां पर क्या हुआ कि लोग जा नहीं पाए खेतों में अपनी कटाई करने, और इतना समय लगता है जब कटाई करने के बाद उसका परिवहन मंडियों तक, मार्केट तक सेब आ नहीं पाया, तो इस वजह से भी किसानों को बहुत ज्यादा आर्थिक स्थिति जो थी उनकी खराब हो गई। तो ये कुछ कारण थे जो आपको पता होने चाहिए।
अगला आर्टिकल देखिए प्रश्न संख्या 8 पे आपको मिलेगा। इसको आप सामान्य अध्ययन के द्वितीय और तृतीय दोनों प्रश्न पत्रों से आप जोड़ सकते हैं, जहां पर हम लोग गरीब, गरीबी, सरकारी नीतियां और रोजगार, इन तीनों आयामों से इस आर्टिकल को कवर करके देखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों से इससे प्रश्न बन सकते हैं, क्योंकि अभी-अभी ये लेटेस्ट में योजना लॉन्च हुई है, तो इसके बारे में बहुत अच्छे से बात करते हैं। देखिए यहां पर क्या हुआ है, राजस्थान सरकार ने एक योजना लॉन्च करी है जिसका नाम है Indira Gandhi urban employment guarantee scheme, ठीक है। अब ये देखो, नाम से ही थोड़ा सा इसके बारे में पहचानने की कोशिश करो कि इसके नाम में आया है सबसे पहला शब्द अर्बन, यानी कि ये शहरों की बात करेगा। एम्प्लॉयमेंट रोजगार गारंटी स्कीम की बात करेगा, यानी शहरों में जो लोग रहते हैं उनको ये रोजगार देगा कौन, राजस्थान सरकार, ठीक है। जहां पर भी एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम लिखा होता है तो आप इसको एमजी नरेगा से भी कंपेयर कर सकते हो कि उसमें भी रोजगार मिलता है हमको, ठीक है। अब जानते हैं इस स्कीम के सारे घटकों के बारे में कि ये स्कीम बताती क्या है। अब देखिए, आप बीते अगस्त में यानी कि 30 अगस्त को आपने इसके बारे में न्यूज पढ़ी होगी कि राजस्थान के जो चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत, ठीक है, तो उन्होंने जोधपुर में इस स्कीम का बारे में घोषणा करी थी कि आने वाले 9 सितंबर को जो ये स्कीम है इसको लॉन्च कर दिया जाएगा, और वही हुआ, ठीक है। 9 सितंबर को ये स्कीम लॉन्च करी गई। अभी तक अगर बात करी जाए तो 3.5 लाख लोग जो हैं वो इस स्कीम में जिन्होंने अपना पंजीकरण करा लिया है। अब देखिए है क्या ये स्कीम। ये स्कीम कहती है, अब अगर एमजी नरेगा से आप इसकी तुलना करोगे तो एमजी नरेगा किसके लिए था, वो भी गरीबों को रोजगार की गारंटी देती है, परंतु वो ग्रामीण लोगों के लिए था, ठीक है। ये वाली जो स्कीम है वो कौन से लोगों पर फोकस करेगी, वो शहरी लोगों पर फोकस करेगी, और शहर के वो लोग जो आर्थिक रूप से बहुत ज्यादा पिछड़े हुए हैं, यानी कि जो गरीब व्यक्ति है शहर के अंदर रहता है। अब बहुत सारे व्यक्ति ऐसे हैं जो फुटपाथ के किनारे कोई दुकान लगाते हैं या फिर साफ सफाई का काम करते हैं, इस टाइप का जो काम करते हैं, अकुशल गरीबों की बात हो रही है, ठीक है, जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, तो इन व्यक्तियों को क्या करा जाएगा, 100 दिन का एक वर्ष में, बड़ा ध्यान से सुनिएगा, ये प्रारंभिक परीक्षा में कथन के रूप में पूछा सकता है, 100 दिन का एक वर्ष में रोजगार की गारंटी दी जाएगी जो लोग करने में इच्छुक हैं, ठीक है। अब यहां पर जो रोजगार में इनको पैसा दिया जाएगा वो ये बोला जा रहा है जो अकुशल श्रमिक होगा उसको 259 रुपीस पर डे के हिसाब से दिया जाएगा, और जो कुशल व्यक्ति होगा, जो स्किल्ड लेबर होगा, उसको दो सौ तिरासी रुपए पर डे के हिसाब से ये मेहनताना सरकार ने अभी तक डिसाइड करा है। जो ये स्कीम है वो स्कीम में लोग रजिस्टर कैसे कराएंगे, तो इसमें बताया गया है राजस्थान सरकार ने एक जन आधार कार्ड निकाला है, ठीक है। ये जन आधार कार्ड के माध्यम से पंजीकरण कराया जाएगा, और कहां पर, यहां पर बात करी जा रही है ई मित्रा की, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे भी प्रश्न पूछा सकता है कि ई मित्रा क्या है। तो याद रखिएगा राजस्थान सरकार के द्वारा जो ई मित्रा है ना, ये एक पोर्टल है। तो इस पोर्टल में क्या होता है, जैसे राजस्थान का कोई भी नागरिक है वो अपना बिजली का बिल हो गया, वाटर का बिल हो गया, ration card, PAN card, Aadhaar card, job card, इन सब के, इन सबको बनाने की बात आ जाए, ठीक है, बिल को जमा करने की बात आ जाए, या फिर इन सब में कुछ भी अपडेट करना है, मान लीजिए कोई गलती हो गई, त्रुटि हो गई, तो उसको सही करना है, तो वो सारे काम राजस्थान के जो नागरिक हैं वो ई मित्रा पोर्टल पे जाके करते हैं। तो यही जब जन आधार कार्ड उस व्यक्ति को मिल जाएगा, वो क्या करेगा, इसी ई मित्रा पोर्टल पे जाके अपना पंजीकरण करा लेगा, उसको एक स्लिप मिल जाएगी। अब वो इस योजना के अंतर्गत रजिस्टर्ड हो चुका होगा। अब सरकार का ये कर्तव्य बन जाएगा, गारंटी उसको देनी है एक वर्ष में 100 दिन का काम, और ये मेहनताने के हिसाब से, ठीक है। अब देखिए यहां पर जो काम है ना, ये यहां पर इंपॉर्टेंट है कि आपको ये पता होना चाहिए कार्यों की श्रेणियां क्या-क्या हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये देखिए। और सबसे बड़ी बात है, मुख्य उत्तर परीक्षा में आप इसको उपयोग कर सकते हैं। यहां पर आप कैसे काम दिए जा रहे हैं, तो वृक्षारोपण का काम उन व्यक्तियों को दिया जाएगा। कौन से व्यक्तियों की बात हो रही है, जो शहर में रहते हैं, गरीब व्यक्ति। तो वृक्षारोपण अगर वन को लगाना है तो सरकार क्या कर देगी, अब जैसे राजस्थान राज्य है तो उसमें कई सारे जिले हैं, ठीक है, तो इन सारे जिलों की ये कर्तव्य बन जाएगा कि अपने यहाँ पे लोगों का रजिस्ट्रेशन जो है, जिनका हो चुका है उनको काम दें। तो जो जिला बोर्ड है ना, जो शहरी निकाय हैं, उनकी जिम्मेदारी राज्य सरकार इनको दे देगी कि आपकी जिम्मेदारी है कि आप इनको काम दीजिए 100 दिन का, एक वर्ष के अंदर अंदर, ठीक है। तो अब मान लीजिए कोई है जोधपुर का, जयपुर का, तो इनके अंदर जो भी जिला बोर्ड होंगे, तो जोधपुर का जिला बोर्ड जो होगा वो अपने यहाँ नागरिकों को रोजगार देगा, जो जयपुर का होगा, जो गंगानगर का होगा, तो इस तरीके से यहाँ पर जिला बोर्डों के हिसाब से इनको बांट दिया गया है। तो वो लोग काम डिसाइड करेंगे, वृक्षारोपण, वृक्षों को लगाने का काम दे सकते हैं। जो वहां पर स्थानीय पार्क होते हैं, सरकारी पार्क, उनके रखरखाव का स्थान दे सकते हैं, उनकी साफ सफाई का, ठीक है। फुटपाथ के डिवाइडर होते हैं तो उस पर जो पौधे लगे होते हैं, आपने कई बार देखा होगा, तो उनको पानी देना, ठीक है, वहां पर जो पौधे हैं और लगाना, उर्वरक, ये सारे काम जो हैं ये किसको दिए जाएंगे, इसी योजना के अंतर्गत। उसी तरीके से साफ सफाई जिस तरीके से पार्कों और फुटपाथों की हो रही है, तो तालाब हो गए, झील हो गए, तो इसका संबंध कहां से आ जाएगा। अब यहां पर जल संरक्षण की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो ये योजना जल संरक्षण, यहां पर तो पर्यावरण संरक्षण की बात हो गई, तो यहां पर जल संरक्षण को तवज्जो दी जा रही है। तो वर्षा का जो जल संचयन होता है उसको भी करने के लिए मान लीजिए कुछ ऐसा कुआं बनाना है तो वो भी काम इनको दिया जा सकता है। अब यहां पर देखिए, ये प्रदूषण नियंत्रण का काम से इसको आप जोड़ सकते हो। यहां पर जो अपशिष्ट होता है, जो कूड़ा करकट होता है, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, उसमें भी इनको लगाया जा सकता है। अब जो भी शौचालय होते हैं, सामुदायिक शौचालय, उनकी साफ सफाई में इनको लगाया जा सकता है, ठीक है। घर घर जाके ये लोग क्या कर सकते हैं, कचरा कलेक्ट कर सकते हैं, कचरे को सूखा कचरा, गीला कचरा, इस तरीके से अलग-अलग कर सकते हैं। और जहां पर भी इन कचरों को डंपिंग करा जाता है वहां तक एक घर से कचरा पहुंचाना, ये भी काम इनको मिल सकता है, ठीक है। अब कई बार ऐसा देखा गया है रोड के किनारे मार्केट होती है तो वहां पर लोग पार्किंग कर देते हैं, तो जो अतिक्रमण हो जाते हैं या जो पार्किंग होती है, ठीक है, उसको भी मैनेज करने का काम इनको दिया जा सकता है। कहीं पर किसी ने अवैध कब्जा कर रखा है तो उसको हटाने का काम दिया जा सकता है। कई कई जगह पर आप देखते होंगे कई सारे बोर्ड्स लगे रहते हैं, ठीक है, अनावश्यक रूप से, तो उनको हटाने का काम भी करा जा सकता है, ठीक है। गौशालाओं में इनको काम मिल सकता है। जो भी नगरीय निकाय होते हैं, बोर्ड होते हैं, तो उनके आसपास जो बाउंड्री होती है उनकी सुरक्षा का काम भी इनको दिया जा सकता है। पार्किंग स्थलों की मैंने बताई आपको, उसमें मैनेज करने के लिए दिया जा सकता है। जो सड़कों पर आवारा पशु होते हैं, जो एक एक्सीडेंट का, रोड एक्सीडेंट का बहुत ज़्यादा मेन कारण बनते हैं, तो उनको पकड़ना या उनका किस तरीके से उनको मैनेज कर सकते हैं। एक जगह बना दी गई जहां पर आवारा पशु एक ऐसा संगठन बना दिया गया तो उसके अंदर सब रखे जा रहे हैं, तो उनके खान पान का, उनके स्वास्थ्य का, इन सब का ध्यान रखना। तो ये देखिए कितने इंपॉर्टेंट, एक तरह से देखा जाए तो कितना बड़ा सामाजिक कार्य जो है वो इस योजना के तहत जो शहर के गरीब व्यक्ति जो बेरोजगार हैं उनसे करवाया जा सकता है, ठीक है। अब ये जो योजनाएं चल रही हैं, मैं आपको पहले भी लाइन से ही शुरुआत करा था, मैं एक बार फिर से दिखा देता हूं, ध्यान दीजिएगा। अर्बन एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम है, ठीक है। मनरेगा से ये अलग है क्योंकि मनरेगा जो है वो ग्रामीण परिवेश में लोगों को काम देता है, ये शहरी गरीबों को काम देने के लिए योजना बनाई गई है। इसी प्रकार से अन्य राज्यों में भी ऐसी योजनाएं चलती हैं जो इस आर्टिकल में कवर हैं, जैसे कि अयंकाली शहरी गारंटी योजना केरल में है। कई बार आप इसको देखेंगे नाम से बुलाया जाता है केरला मॉडल। क्या है केरला मॉडल? किस चीज का मॉडल? जो शहर के गरीब व्यक्ति होते हैं उनको रोजगार देने का एक मॉडल है। तो अयमकाली योजना के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसमें भी 100 दिन का वर्ष में रोजगार दिया जाता है। और रोजगार की बात करें तो किस चीज में रोजगार देते हैं, तो बहुत सारे जो काम हैं वो इन्हीं कामों से मिलते जुलते हैं, ठीक है। इसी तरीके से जो उड़ीसा में शहरी मजदूर पहल चलती है वो भी यही सेम योजना है, फोकस करती है। झारखंड की मुख्यमंत्री श्रमिक योजना जो है ये भी 100 दिन का काम देती है। इसमें इन्होंने ये भी करा है कि जब मान लीजिए रजिस्ट्रेशन कोई व्यक्ति करा देता है और 15 दिन तक उसे रजिस्ट्रेशन की तिथि से काम नहीं मिलता है तो उसको बेरोजगारी भत्ता भी दिया जाएगा। तो ये यहाँ पर है। जो मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना मध्य प्रदेश की है, इसमें युवा की बात हो रही है तो युवा जो होते हैं यानी कि 21 से 30 वर्ष की जो उम्र होगी इनको काम दिया जाएगा 100 दिन का। तो ये भी याद रखिएगा। अब इनको कौशल दिया जाता है, पहले इनको ट्रेनिंग मिलेगी फिर इनको काम दिया जाएगा। अब आप यहां पर जैसे जो आयु की बात चली तो इसके लिए अगर आयु की आप बात करोगे, जो Indira Gandhi urban employment guarantee scheme है इसमें आयु 18 से 60 वर्ष रखी गई है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत जो व्यक्ति होंगे उनको रोजगार दिया जाएगा, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। प्लस अगर भारत सरकार की तरफ से बात करेंगे रोजगार के लिए तो आपको वो भी पता होना चाहिए। सबसे पहले स्माइल योजना की बात होती है तो स्माइल में आजीविका और उद्यम के लिए सीमांत व्यक्तियों हेतु समर्थन, ये बेसिकली किसके लिए है? जो भिखारी होते हैं, ठीक है, सड़कों पर जो भीख मांगते हैं तो उनको क्या करा जाएगा, पुनर्वास, पहली चीज तो उनको घर दिया जाएगा, प्लस उनको भी कौशल दिया जाएगा कि कुछ अपना वो रोजगार कर सकें। उसी तरीके से स्टार्टअप इंडिया और स्टैंडअप इंडिया की बात करते हैं। स्टार्टअप इंडिया की बात करेंगे तो 2016 में ये पहले लॉन्च हुई थी जनवरी के आसपास। स्टैंड अप इंडिया की बात करेंगे तो ये अप्रैल 2016, एक ही वर्ष में दोनों योजनाएं आई थी। अब ये बेसिकली स्टार्टअप मतलब जो नए उद्यम होते हैं उनको विकास करने के लिए थी, उनका विकास करा जाएगा। 10,000 करोड़ का यहाँ पर इनके लिए फंड दिया गया था, प्लस 3 वर्ष तक जो इनको टैक्स देना है उसमें माफी दी गई थी। स्टैंड अप योजना की बात करेंगे तो याद रखिएगा एस सी, एस टी और वुमेन्स के लिए, ये लोग अगर कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसमें भी सरकार इनकी हेल्प करती है।
सेम एज इट इज प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के बारे में है। 300 से अधिक यहाँ पर जो कोर्सेस थे वो लोगों को सिखाए जाएंगे और उनसे भी क्या होगा, उनसे उनको रोजगार दिया जाएगा। 2015 में ही इसको स्टार्ट करा गया था। टारगेट यही था कि 2022 तक आने तक 40 करोड़ हमें कुशल उद्यमी जो हैं वो डेवलप करने हैं। मनरेगा कार्यक्रम, कार्यक्रम सबसे इंपॉर्टेंट कार्यक्रम है, सबसे पुराना, सबको पता है इसके बारे में कि प्रत्येक परिवार से जो भी अकुशल व्यक्ति होता है, ठीक है, जो वयस्क सदस्य होते हैं, तो उनको 100 दिन का गारंटी रोजगार दिया जाता है। ग्रामीण परिवेश की बात करी जाती है। दैनिक बेरोजगारी भत्ता मिलता है, प्लस परिवहन भत्ता मिलता है। अगर मान लीजिए 5 किलोमीटर से अधिक की दूरी पे जाना पड़ता है तो उसको इस टाइप के भत्ते भी दिए जाते हैं। इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न पर नजर डालते हैं तो पहला प्रश्न देखिए आ रहा है, महामारी के बाद नौकरियों और आय के नुकसान ने शहरी गरीबों पर प्रतिकूल प्रभाव डाला है। इस अवधि में शहरी गरीबों के जीवन को क्या बेहतर बना सकते हैं? इसको करना है आपको। दूसरा है, क्या आपको लगता है एमएसपी को बागवानी क्षेत्र में बढ़ाने की तत्काल आवश्यकता है? चर्चा करें कि हिमालय प्रदेश में हाल ही में उत्पन्न सेब संकट के तात्कालिक कारण क्या रहे हैं। दोनों ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दोनों को लिखने की प्रैक्टिस जरूर करिएगा। चलिए आज मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से। आपको बताना है केसलर सिंड्रोम के बारे में। इसको सर्च करिएगा, मैं देखना चाहता हूं कितने लोग सही उत्तर देते हैं। आज के सत्र में बस इतना ही। मैं आशा करता हूं आज का सत्र आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको सत्र अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले सत्र में फिर से आपसे मुलाकात करी जाएगी कुछ नए आर्टिकल्स के साथ। अपना ध्यान रखिए, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, माता-पिता का ध्यान रखिए, अपनी पढ़ाई करते रहिए। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।